नमस्कार आप देख रहे हैं दायेंगल और मैं हूँ आपके साथ नीथू शर्मा राजस्तान में कोरुना संक्रमन के मामले भी तेजी से बढ़ते जा रहे हैं ऐसे में इसे ध्यान में रखते वे अशोगेलोत सरकार ने आज राज्य की सीमाय साथ दिन तक सील करने के साथ ही एक नई गाइडलाइन भी चारी की है इसके तहत राज्य सरकार का प्रयास है कि COVID-19 को नियंतरित करने के लिए अंतराज्य आवागमन को नियंतरित किया जाए चलिए आपको ग्राफिक्स के जरिये बताते हैं कि इस नई गाइडलाइन के अनुसार क्या नए निर्देश प्रदेश सरकार की और से चारी किये गए हैं विदेशों से लौट रहे लोगों को 14 दिन का क्वारंटाइन पूरा करना अनिवार ये प्लेन, ट्रेन या बस से आने वाले यातियों की स्क्रीनिंग करनी होगी सड़क मार्क से आने माले लोगों की बॉडर पर ही स्क्रीनिंग की जाए और आईडी चेक हो राज़े से बाहर जाने की अनुमती के वल पास वाले व्यक्तियों को होगी इस तरह प्रदेश में कोरोना संक्रमेंट के फैलाओ को नेंतरित करने के लिए राजिस सरकार निरंतर प्रयासरत है ऐसे में जरूरी है कि हम सब भी अपनी जिम्यदारी समस्तेवे आवशक सावधानियां बढ़तें और अगर बहुत जरूरी है तो सरकार की गाइडलाइन्स की पालना करतेवे यात्रा करें